हेलो डेव, next.js के नेक्स्ट एपिसोड में आप लोग का स्वागत है। इस एपिसोड में हम बात करेंगे एक्चुअली जो हमारा react है, react का जो ट्रेडिशनल प्रॉब्लम है उसके बारे में हम समझेंगे कि react का जो प्रॉब्लम है वो सॉर्ट आउट एक्चुअली यहाँ पर next.js कैसे कर रहा है और इसकी अपनी जो प्रॉब्लम्स है जिसकी वजह से यहाँ पर next.js आया। नो डाउट next.js जो है वो react पे ही बना हुआ है, react बेस्ड फ्रेमवर्क है, जैसे कि आप इसके वेबसाइट्स पे देख सकते हैं। बट react भी जो है वो कम पावरफुल नहीं है। React अपनी जगह पे बहुत एडवांस है, बहुत पावरफुल है और बहुत अच्छे फीचर्स लेके आया है। बट क्या होता है ना कि कुछ ना कुछ चीज़ों में प्रॉब्लम्स होती ही होती हैं। तो यहाँ पर जो है हम आज बात करेंगे react के ट्रेडिशनल प्रॉब्लम्स के बारे में। तो चलते हैं। तो सबसे पहले अगर बात करते हैं कि अगर हम कोई react बेस्ड एप्लीकेशन बनाते हैं तब तो ठीक है। Basically application in the sense कि अगर कोई एडमिन पैनल अगर हम बना रहे हैं तो एडमिन पैनल के केस में क्या होता है कि उसका कोई मतलब स्पेसिफिक कंटेंट का रिक्वायरमेंट नहीं होता है कि कंटेंट जो है आपको सर्च करना है, ठीक है। तो उस पॉइंट में हम आते हैं। तो सबसे पहले अगर बात करते हैं कि अगर हम कोई react पर कोई वेबसाइट्स बनाते हैं जो कंटेंट बेस्ड है या कुछ बनाते हैं तो उसके लिए क्या है, और वो जो है अगर किसी डेटा पर डिपेंडेंट है, बेसिकली क्या कि आपका एक पेज है वो लोड हुआ, उसके बाद से आपका डेटा जो है वहाँ पे उसको कुछ, कुछ चाहिए जिसके लिए वो एपीआई रिक्वेस्ट मांग, मांग रहा है। तो सबसे पहले है कि आप मान लीजिए एग्जाम्पल डॉट कॉम पे गए, एग्जाम्पल डॉट कॉम पे गए, जाने के बाद से जो है आपका पेज यहाँ पर लोड हुआ, पेज जो है पूरा का पूरा यहाँ पे बंडल लोड हुआ जिसके साथ आपका जेएस और सीएसएस जो है यहाँ पे कम्प्लीटली लोड हुआ, ठीक है। लोड होने के बाद से उसके बाद से क्योंकि यहाँ पर जो है आपका पेज जो है वो डेटा पे डिपेंडेंट है, कुछ उसको डेटा चाहिए, सर्वर साइड से कुछ डेटा चाहिए। तो अब यहाँ पर उसका फिर से यहाँ पर उसका वेटिंग पीरियड स्टार्ट हो रहा है। पहले तो उसने उसका वेटिंग पीरियड स्टार्ट हुआ जब आपने सर्वर पे हिट किया, हिट करने के बाद से पर्टिकुलर जो जावास्क्रिप्ट और सीएसएस यहाँ पर लोड हुआ, लोड होने के बाद से अब इसको कुछ डेटा चाहिए, सर्वर से डेटा चाहिए, जिसके लिए उसने एपीआई हिट किया। एपीआई हिट करने के बाद से फिर वहाँ से उसने अपना डेटा वहाँ से फिर फेच किया। उसके बाद से तब जो है आपका पेज डेटा के साथ आपका ब्राउज़र पे रेंडर हुआ, ठीक है। तो यहाँ पर वेटिंग पीरियड जो है यहाँ पे इंक्रीज़ हो रहा है आपका। बंडल लोड हुआ, उसके बाद से आपका डेटा लोड हुआ, डेटा लोड होने के बाद से फिर आपका यहाँ पर पेज लोड हुआ। तो इसमें सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये है कि ये जो है आपका एसईओ फ्रेंडली बिल्कुल भी नहीं है, ठीक है। अगर आप कोई एप्लीकेशन बना रहे हैं, वेब एप्लीकेशन बना रहे हैं या कोई एडमिन पैनल बना रहे हैं तो एडमिन पैनल में ऐसा कुछ भी नहीं होता है जो यूज़र को सर्च करना होता है, गूगल पे सर्च करके उसको कंटेंट्स जो है उसको फिगर आउट करना पड़ता है। एडमिन पैनल पैनल जो है नॉर्मली जो है इंटरनल चीज़ें हैं, उसको आप ओपनली सामने ला नहीं सकते या लाते नहीं हैं। तो उस केस में क्या है कि आप कोई एप्लीकेशन बना रहे हैं तो वो ईजिली जो है उस पर वर्क कर जाएगा। बट अगर कोई कंटेंट बेस्ड वेबसाइट बना रहे हैं, कोई कंटेंट बेस्ड एप्लीकेशन बना रहे हैं जिसका सर्च से लेना देना है, तो उस केस में यहाँ पर आपको प्रॉब्लम आ जाएगी, क्योंकि react जो है वो वैसे काम नहीं करता है कि वो पूरा का पूरा कंटेंट जो है वो पेज पे लेके आता है। वो पूरा का पूरा क्या है, जावास्क्रिप्ट से एग्जीक्यूट होता है और जावास्क्रिप्ट के थ्रू ही वो पेज पे रेंडर करता है। जैसे कि मैं अगर आपको एक एग्जांपल दिखाऊं यहाँ पर, तो ये वेबसाइट जो है वो बना हुआ है आपका react में, ठीक है। तो अगर इसका मैं व्यू सोर्स दिखाता हूँ आपको, यहाँ पर उसका पेज सोर्स दिखाता हूँ, तो पेज पे अगर आप यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर आपको कुछ भी नज़र नहीं आएगा, क्योंकि react जो है पर्टिकुलर इस आईडी पे रेंडर होता है। ये आईडी जो है हमने टारगेट किया है और इसी आईडी पे पूरा का पूरा एप्लीकेशन रेंडर हो रहा है। तो यहाँ पे कंटेंट में कुछ भी नहीं है। इस केस में अगर कोई भी सर्च इंजन यहाँ पर क्रॉल करता है तो उसको कोई भी डेटा नहीं मिलेगा स्पेसिफिक आपके पेज से लेके। मगर इसको मैं अगर इंस्पेक्ट करके दिखाता हूँ तो इंस्पेक्ट करके अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पर आपको पूरा का पूरा कोड दिखेगा। यहाँ पे देखिए इमेजेस लोड हो रहा है, यहाँ पे कंटेंट लोड हो रहा है, यहाँ पे सारी चीज़ें यहाँ पर लोड हो रही हैं। तो इट्स मीन यहाँ पर जो है सबसे मेजर प्रॉब्लम जो है वो एसईओ को लेके है कि एसईओ जो है आपका यहाँ पर प्रॉब्लम कर जाएगा react को लेके। एप्लीकेशंस अगर आप बना रहे हैं तो दैट्स गुड, मगर अगर कोई आप ब्लॉग बना रहे हैं, ठीक है, तो ब्लॉग के केस में क्या होता है कि वो कंटेंट बेस्ड होता है। तो कंटेंट अगर बेस्ड होता है तो आपको पेज पे कंटेंट चाहिए, अदरवाइज ये ऐसे ब्लैंक लोड होगा और किसी भी सर्च इंजन को कुछ भी नहीं पता चलेगा। तो सबसे बड़ा प्रॉब्लम react के साथ ये है और इस चीज़ को सॉल्व करने के लिए फिर next.js जो है पिक्चर में आया। सो नेक्स्ट एपिसोड में हम बात करेंगे कि next.js जो है वो पेज को प्री रेंडर कैसे करता है, उसका कॉन्सेप्ट क्या है और किस किस टाइप के रेंडरिंग जो है वो सर्वर साइड से हो सकते हैं। आई होप जानकारी अगर आपकी आपको अगर अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें और उन लोग को भी वीडियो ज़रूर शेयर करें जो इन कॉन्सेप्ट्स को लेके थोड़े आ, मतलब कंफ्यूज हैं और इसके बारे में जानकारी लेना चाहते हैं। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।